पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अरबाब आलमगीर साहब हमारे साथ मोजूद हैं इनके बेटे जरक खान साहब जो है वो यहां से मेयर का अलेक्शन लड़ रहे हैं बड़ी एक भरपूर कारणर मीटिंग से अभी कुछ दिर पहले इन्होंने खिताब किया इन से पूछेंगे के पहले भी पीपल्स पार्टी के दोर में ये वफा के वजीर भी रहे हैं तो अब क्या आपका मोटो है क्यों लोग आपको वोट दें एक दफ़ा फिर सा क्यों है देखें मैंने तो भी अपनी कॉर्णर मीटिंग में भी कहा कि आप लोगों का हक है कि आप मुछ से पूछें कि मैं क्यों आप से वोट माग रहा हूँ इसकी वज़ा ये है कि मुछ से पहले यहां पे मेरे वाले साब नव नव दफ़ा नव दफ़ा कौमी और सुबाई सेमली की एलेक्शन लड़े हैं और मेरे खाल में पाकिस्तान में वाहिद शख्स है जो नव दफ़ा ये जीच चुके हैं फिर ये हमारी जमीन है इदर हमारा कबरिस्तान है ये हमारा कौम है मैं आया हूँ मैंने भी यहां खिद्मत किया और इस खिद्मत शुक्र है कि मेरे बाद भी दो M&A जाए है लेकिन अब इन लोगों को एहसास है कि यहां पे मैंने क्या किया है और इन लोगों ने क्या किया है देकिए एक आद्मी ऐसा नहीं है कभी भी ऐसा नहीं होता कि आप वोट दें और उसको कुछ डिलिवर्य करेगा नहीं डिलिवर कर सकता इस मुल्क में डिलि Wish के लिए आपको बैगराउंड चाहिए, आपको एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है? उसके बग्यार कैसे होगा? मने का फंड कितना होगा? जब मैं मने था, तो मेरा फंड सिर्फ एक करोड रुपए था. लेकिन मैंने यहां पे अरब रुपए के मनसूबे की हैं. और वो मैंने निशालाओ ताला देखेंगे इस दफ़ा. इस दफ़ा आप देखेंगे कि मुझे यहां से कितने वोट मिलते हैं. अच्छा मुझे यह बताएगा कि आठ साल तकरीबन पीटियाई इस पूरे सुबह में हकुमत कर चुकी है. अब आपको क्या लगता है कि कौन सी नाकामिया है जो इस बार जो है लोग पीटियाई को वोट नहीं देंगे और पेपल्स पार्टी को चूज़ करेंगे. नाकामी अगर एक हो तो मैं आपको बता दूँ. यह लोग तो हर फ्रंट पे नाकाम है. इन मेरे खाल में मुझे ऐसा कहना चाहिए या नहीं. लेकिन इन जैसे नह अहल लोग मैंने जिन्दगी में नहीं नहीं देखी. देखे आज अभी अभी तो सरफ पांच-छे साल हो गए हमने तो फिर भी चलो चालीस-पचास साल कर लिया उसके बाद ठीक है हमारी पोजीशन खराब हो गई और हमारी हमारी शाय को ताहियों की वज़े से लोगों ने पीटी आई को वोट दिया. देखे हैं भी तो पांच-छे साल हो गए. आज आज कोई बैड का निशान नहीं ले रहा. आज कोई अमरान खान की तस्वीर नहीं लगा रहा. तो इस से ज्यादा और क्या होगा? पीपल्स पार्टी ने में इने इस मुल्क में डिलिवर किया है हमारी जो भी जब भी हुकूमत आई हमारे मुल्क हमारी दोर के एकनॉमिक इंडिकेटर्स को देखें, इनके एकनॉमिक इंडिकेटर्स थें. बस इनका तो एक ही नारा है कि पिछले गवर्मिंट का रपती है. चलो मैं माल लेता हूँ. हम कर अप ही थे, हम खराब भी थे ल लड़ रहे हैं तो उनका मुकाबला कैसे करेंगे क्योंके बाज मकामात पर जो है आपकी जमात उनके साथ खड़ी होती है खास दोर पर पार्लिमेंट में तो आप एक होते हैं अब यहां पर यहां पर हालात और हैं मैं एलक्शन लड़ रहा हूं पीडिये और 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 प्रोव लिए बार नहीं है मेरे वाले साथ ने भी इस तरह बहुत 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 हो के शिकस्त दिये इनको हम ऐसा शिकस्त देंगे कि ये इन्शालाओ ताला सारी उमर याद रखे प्ले तराम मौसराम मशरान और रुणू लग मेरा वानियों की मान तवज़ राके दलता तासा समा अवल्ने प्रोग्राम न दे दलता ठूल वर मा कड़़ए और दाम वे मा किमाल अख़दे यह मकरा कड़़ओ अमारी की कार कड़़ए दा फीडर मा कड़़ओ देल मा साड तीन करूर रुपए मा जोरी करे वे खो बस बसा नूर दागे पर डिटेल को उस्दन नजब दस तासू दा बीजले एलाच फीडर दे दा मा मखके वेल दा वो समुए लगा नकी की पर ट्रांसामरों सोना ट्रांसामरे मा पर दे इख पला इलाका की लगो दोल सवा का पर द दुटा सुन भी पखदे का समी ब्यार रशी मात पकबर तू के यह पाकीसार नाम द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। जमुग पार्टी कि समुने मं खल्सेटी। समुग। वो न शम्यभार जोग जो कि अ दिए मृश्ति कम झातनी दो न से तरिक झालग की यो झालग चैजर कि बात спार खुछ जो इस57 मत खेती मृम औरे ख electorार, झेαन पडिएक प्रात झाल, इसमत्स ऩापूड झाल, पर दापस्ट पर दापस्ट पर दापस्ट पर दापस्ट पर दापस्ट पर दाप्स तिर दोय वर थाफस्टs झाल झाल! झाला! झाल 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 झाल